पाँच प्रतिशत की वृद्धि की गई है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने रविवार को ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। बढ़ा हुआ DA एक मई से दिया जाएगा। राज्य सरकार के फैसले से कर्मचारी यूनियनों में नाराजगी है। कर्मचारी संगठन केंद्रीय कर्मचारियों के बराबर 34 प्रतिशत DA देने की मांग कर रहे हैं। कर्मचारी संगठन के पदाधिकारी 34 फीसदी DA की मांग को लेकर आज रणनीति तैयार करेंगे। मामले में कर्मचारी नेता विजय झा से बात की हमारे सहयोगी स्वप्निल गौरखेड़े ने।
DA एक मई से कर्मचारियों को 22 फीसदी बढ़ा हुआ DA मिलेगा। हमारे साथ यहाँ पर कर्मचारी नेता है, उनसे बात करेंगे। और DA बढ़ा है लेकिन कर्मचारियों में अभी भी नाराजगी है, नाराजगी है अभी भी, आ, क्या वजह है नाराजगी की?
देखिए, केंद्र सरकार के कर्मचारी, राजस्थान के कर्मचारी, झारखंड के कर्मचारी, Madhya Pradesh के कर्मचारी केंद्रीय कर्मचारियों के समान 34 प्रतिशत महंगाई भत्ता प्राप्त कर रहे हैं। मेरा छत्तीसगढ़ का कर्मचारी 17 प्रतिशत महंगाई भत्ता पीछे था। कल दिन भर कोई घोषणा नहीं हुई, मजदूर दिवस था, कैबिनेट था, उसके बाद भी कोई निर्णय नहीं हुआ था। अंततोगत्वा कर्मचारियों में एक आक्रोश हुआ, विरोध हुआ। तब रात को माननीय मुख्यमंत्री जी ने पाँच प्रतिशत महंगाई भत्ता देने की घोषणा की है। ये महंगाई भत्ता न डोमी में है न घोड़ा करायत में है। ये बीच वाला जो सिस्टम है, बहुत पहले सुंदरलाल पटवा जी मुख्यमंत्री थे, अपने जन्मदिन में देते थे। महंगाई भत्ता एक जनवरी और एक जुलाई से मिलना चाहिए। ये बीच का जो डेट है एक मई, ये गलत है। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से भी और वित्त विभाग के अधिकारी जो आदेश जारी करेंगे उनसे अपील करता हूं कि आदेश जारी करते समय दो बात स्पष्ट होना चाहिए। महंगाई भत्ता हमेशा जनवरी और जुलाई से ही मिलना चाहिए। हमारा एक जनवरी 2020 से लंबित था चार प्रतिशत, एक जनवरी दो हजार, एक जुलाई 2020 का था तीन प्रतिशत, चार और तीन मिलना था। ये बीच में पाँच दे करके इसमें का इसको काटेंगे कि इसमें का इसको काटेंगे, तो कुल मिलाकर के कर्मचारियों में सत्रह प्रतिशत न मिलने से अभी फिलहाल बारह प्रतिशत फिर पीछे हो गए हैं। बहुत ज़्यादा आक्रोश है। और आज शाम को छः बजे छत्तीसगढ़ कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन की एक आपात बैठक बुलाई गई है, उसमें निर्णय लिया जाएगा कि पाँच प्रतिशत महंगाई भत्ता के बाद आगे क्या रणनीति होनी चाहिए।
कर्मचारी थे जिन्होंने आ, कल मुख्यमंत्री ने घोषणा की बाईस फीसदी DA किया, लेकिन अभी भी कर्मचारियों में नाराजगी है और कर्मचारियों की मांग है कि केंद्र के बराबर इनको महंगाई भत्ता दिया जाए और इसको लेकर आज बैठक बुलाई गई है। बैठक में आने वाले दिनों के लिए क्या रणनीति रहेगी उस पर चर्चा की जाएगी। कैमरामैन भूपेश जांगड़े के साथ स्वप्निल गौरखेड़े, INH news, Raipur.